अब कार में आगे पीछे बैठने वाले सभी लोगों को सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी हो गया है बढ़ते सड़क हादसों को देखते हुए केंदरिय परिवहन मंतरी नितिन गटकरी ने कहा कि कार में सवार सभी लोगों को सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी होगा गटकरी ने एक कार्यकरम में साइरस मिस्तरी की कार दुर्गटना में हुई मोत का भी जिकर किया गटकरी ने सीट बेल्ट नहीं लगाने पर भारी जुर्माने की बात कही है सरकार अगले तीन दिनों में इसका आदेश जारी करेगी ड्राइविंग सीट पर बेटा शक्स तो पहले भी सीट बेल्ट लगाता था लेकिन अब पीछे बेटे शक्स को भी इस नियम का पालन करना होगा ऐसे में ज्यादा सुरक्षा पर जोल दिया जा रहा है जिससे ऐसी सडक दुर्गटनाओं को कम किया जा सके NDTV की एक रिपोर्ट के मुताबिक कहा जा रहा है कि अब से कार में पीछे की सीट पर बेल्ट लगाने के लिए क्लिप की वैवस्ता होगी अगर पीछे बेटा शक्स सीट बेल्ट नहीं लगाता है तो अलारम बज़ता रहेगा नियम के तहत पिछली सीट पर सीट बेल्ट नहीं लगाने पर हजाग उपे का जुर्माना लगाया जा सकता है टाटा संस के पुर्व चेयर्मैन साइरस मिस्तिरी की सडक हादसे में मोत से सबक लेते हुए सरकार ने ये फैसला लिया है जाने माने बिजनिसमें साइरस मिस्तरी की रविवार को सडक दुरगटना में मोत हो गई थी यह हादसा महराश्ट के पालगर जिले में नैशनल हाईवे पर हुआ था इसके बाद ही सरकान ने पिछली सीट पर बैठे लोगों के लिए सीट बेल्ट अलर्ट की वेवस्ता करने का फैसला लिया है ब्यूरो रिपोर्ट यान टीवी